नमस्कार दोस्तों, डेट है आज की 21 फरवरी 2022 और स्वागत है आपका Editorial Discussion में। चार इश्यूज आज हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले टेक्नोलॉजी की सहायता से Multilingual Learning को प्रमोट करना, दूसरे नंबर पे एंटी माइक्रोबियल रेसिस्टेंस, तीसरे नंबर पे यूनिफॉर्म टैरिफ पॉलिसी और चौथे नंबर पे हमारे देश में रेगुलेटर्स अच्छे से काम नहीं कर रहे हैं जैसे एनएससी और सेबी। डिस्कशन स्टार्ट करने से पहले कोट देख लीजिए। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने ये बात बोली थी, हमारा जो संविधान है वो देखो एक मशीन की तरह है। मशीन जो अपने आप में आपको पता है लाइफलेस होती है, लेकिन मशीन लाइफ एक्वायर करती है उस पर्सन से जो उसे कंट्रोल करता है, जो उसे ऑपरेट करता है। अगर हमारे देश में वो लोग जो इलेक्ट होते हैं वो कैपेबल हैं, man of strong character integrity हैं, तो वो डिफेक्टिव कॉन्स्टिट्यूशन से भी बेस्ट निकाल सकते हैं। लेकिन अगर कॉन्स्टिट्यूशन परफेक्ट है लेकिन जो चुने हुए लोग हैं उनमें कमी है, उनका करेक्टर स्ट्रॉन्ग नहीं है, तो कितना भी अच्छा कॉन्स्टिट्यूशन हो, कितना भी परफेक्ट कॉन्स्टिट्यूशन हो, वो देश की मदद नहीं कर सकता। तो ये बात डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने बोली थी। जब आपको संविधान के बारे में लिखना हो तो ये बात आप लिख सकते हो। क्वेश्चन ये है, discuss why anti microbial resistance is a silent pandemic of the coming future. आने वाले फ्यूचर की साइलेंट महामारी है एंटी माइक्रोबियल रेसिस्टेंस। एक्सप्लेन करना है क्यों जो एंटी माइक्रोबियल रेसिस्टेंस ग्रो हो रहा है, इसके कारण क्या है, आपको ये एक्सप्लेन करना है। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल टेक्नोलॉजी की सहायता से Multilingual Learning को प्रमोट करने से संबंधित है। आप जीएस पेपर सेकंड के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। जब देखो कोई पर्सन अपनी मदर टंग लैंग्वेज में अपने आप को एक्सप्रेस करता है ना, तो ये उसकी कल्चरल आइडेंटिटी का कोर पार्ट है। जैसे कोई तमिल पर्सन है, वो तमिल लैंग्वेज में अपने आप को एक्सप्रेस करता है, ये तो ये उसकी कल्चरल आइडेंटिटी का बिल्कुल कोर पार्ट है। सदियों से भारत जो है वो सैकड़ों लैंग्वेजेस और हजारों बोलियों का घर रहा है। हमारा देश कल्चरल और लिंग्विस्टिक डाइवर्सिटी के मामले में काफी ज्यादा धनी है। इवन ये जो लिंग्विस्टिक डाइवर्सिटी है ना, मतलब इतनी सारी लैंग्वेजेस इंडिया में बोली जाती हैं, ये देखो हमारी सिविलाइजेशन को और ज़्यादा महान बनाती है। इसके साथ साथ हमारी एंशिएंट सिविलाइजेशन की आधारशिला भी रखी जाती है इसी लिंग्विस्टिक डाइवर्सिटी के द्वारा। इसके बाद देखो कुछ लाइंस और भी हैं मदर टंग लैंग्वेजेस की इंपॉर्टेंस के बारे में। यूनेस्को के डायरेक्टर जनरल कोइचिरो मात्सुरा ने कहा था, देखो जो लैंग्वेजेस हम हमारी मदर से सीखते हैं ना, उन लैंग्वेजेस में हमारे इनर मोस्ट थॉट्स, बिल्कुल दिल के अंदर वाले जो थॉट्स हैं ना, वो निवास करते हैं। उन्होंने ये भी कहा था, जैसे देखो हर एक ह्यूमन बीइंग यूनिक है, उसी प्रकार से हर एक जो लैंग्वेज है वो यूनिक है, उसे रिप्लेस नहीं किया जा सकता दूसरी लैंग्वेजेस से। लैंग्वेज एक प्रकार से ब्रिज का काम करते हैं विभिन्न कल्चर्स के बीच और सिविलाइजेशनल कंटिन्यूटी को भी मेंटेन करके रखती है लैंग्वेजेस। जैसे देखो कोई कन्नड़ माता पिता हैं, वो अपने बच्चों को कन्नड़ में सिखाएंगे, फिर उसके बाद अपने बच्चों को कन्नड़ में सिखाएंगे, तभी तो सिविलाइजेशन जो है उसकी कंटिन्यूटी मेंटेन हो रही है ना। अगर माँ बाप कन्नड़ के बजाय इंग्लिश में सिखाने लगे अपने बच्चों को, तो धीरे धीरे तो हमारी जो सिविलाइजेशन है वो लुप्त हो जाएगी। इंग्लिश में सिखा रहे हैं मतलब वेस्टर्न कल्चर, वेस्टर्न सिविलाइजेशन का इन्फ्लुएंस बढ़ता जाएगा हमारे ऊपर। यही बात राइटर बोलते हैं, यानी हमारे उपराष्ट्रपति, वो बोलते हैं ग्लोबलाइजेशन और वेस्टर्नाइजेशन के कारण ना सिर्फ देखो हमारी ग्रोथ पर इंपैक्ट पड़ा है, बल्कि इतनी सारी जो बोलियां बोली जाती हैं ना हमारे देश में, वो भी धीरे धीरे लुप्त हो रही हैं। तो आज का जो दिन है ना 21 फरवरी, ये है इंटरनेशनल मदर लैंग्वेजेस डे। इस डे को 21 फरवरी को ऑब्जर्व करने का मकसद देखो सिंपल है, लोगों में मदर टंग लैंग्वेजेस के बारे में अवेयरनेस फैलाई जा सके और इन लैंग्वेजेस को प्रोटेक्ट किया जा सके। मदर टंग लैंग्वेज मतलब वो लैंग्वेज जिस लैंग्वेज में मदर ने आपको सिखाया है। यूनेस्को देखो काफी समय से प्रयास कर रहा है, यूनेस्को को जो मेंबर कंट्रीज हैं उनकी कल्चरल और लिंग्विस्टिक डाइवर्सिटी को प्रोटेक्ट किया जा सके। करंट स्टेटस अगर देखें यूएन एजेंसी के अनुसार एटलीस्ट जितनी लैंग्वेजेस वर्ल्ड में बोली जाती हैं 6000 के आसपास है, इनमें से 43% जो लैंग्वेज है ना आज के समय में इंडेंजर्ड है। तो ये तो बहुत ही ज़्यादा अलार्मिंग फिगर है। इस बार की थीम क्या है international mother tongue language day की? Using technology for multilingual learning challenges and opportunities. ये जो थीम है ना वो आज के समय में काफ़ी ज़्यादा रेलेवेंट है। थीम का मतलब ये है डिस्कस करना कैसे टेक्नोलॉजी एक भूमिका निभा सकता है मल्टीलिंगुअल एजुकेशन को प्रमोट करने में। सेंट्रल आइडिया ये है टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करना मदर टंग लैंग्वेजेस में लर्निंग को सपोर्ट करने के लिए। जैसे देखो अगर कोई एक ऐसा सॉफ्टवेयर है जिसकी सहायता से इंग्लिश कंटेंट को हम कन्नड़ में, तमिल में, मराठी में कन्वर्ट कर सकते हैं तो कितना अच्छा हो। यही सब ध्यान में रखते हुए इस बार की थीम रखी गई है using technology for multilingual learning challenges and opportunities. इसके अलावा देखो टेक्नोलॉजी नए नए टूल्स प्रोवाइड कर सकती है जिसकी सहायता से लिंग्विस्टिक डाइवर्सिटी को प्रोटेक्ट किया जा सकता है, उनको स्प्रेड किया जा सकता है, उनको एनालाइज किया जा सकता है। बहुत सारी लैंग्वेजेस तो अभी जैसे ओरल फॉर्म में है सिर्फ, लेकिन उनको डिजिटल फॉर्म में भी प्रोटेक्ट किया जा सकता है टेक्नोलॉजी के नए नए टूल्स की सहायता से। ग्लोबली देखो टेक्नोलॉजी का जो रोल है कोविड नाइन्टीन की महामारी के बाद एकदम से बढ़ गया। जैसे ही लॉकडाउन्स लगे, एजुकेटर्स और लर्नर्स ऑनलाइन मीडियम्स की सहायता से सीखने लगे, लेकिन नए नए चैलेंजेस भी सामने आए। जैसे देखो इंटरनेट एक्सेस, मटेरियल से अडेप्ट करना, कंटेंट इन डाइवर्स लैंग्वेजेस, ये रियल चैलेंजेस हैं। वैसे तो देखो वेरियस स्टेट गवर्नमेंट्स और सेंट्रल गवर्नमेंट इंपॉर्टेंट स्टेप्स ले रही हैं डिजिटल लर्निंग को प्रमोट करने के लिए, लेकिन ये सभी स्टेक होल्डर्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है किसी प्रकार का कोई डिजिटल डिवाइड ना हो। ऐसा ना हो कि कुछ सेक्शंस तो डिजिटल लर्निंग को एक्सेस कर सकें और कुछ सेक्शंस वंचित हो जाएं। अब कुछ ऐसे स्टेप्स की बात करते हैं जो सरकार ने लिए हैं अपनी मदर टंग लैंग्वेज में या फिर यूं कहें Multilingual लैंग्वेजेस में लर्निंग को प्रमोट करने के लिए। नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 कहती है कि छोटे बच्चों का जो मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन है, कम से कम पांचवी क्लास तक के बच्चों का जो मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन है वो उन बच्चों की मदर टंग लैंग्वेज होनी चाहिए। ऐसा एंकरेज किया जाता है नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 में। और अगर आठवीं क्लास तक या फिर उससे भी ज़्यादा ऐसा होता है तो और भी ज़्यादा अच्छा है। अगर देखो मदर टंग लैंग्वेजेस का इस्तेमाल किया जाता है ना टीचिंग में, तो आउटकम ज़्यादा आती है, बच्चे ज़्यादा अच्छे से सीखते हैं, क्योंकि बच्चों की जो सोचने और समझने की शक्ति है ना वो ज़्यादा विकसित होती है मदर टंग लैंग्वेज में। आज के समय में आप साइंस के सब्जेक्ट्स उठा के देखिए, साइंस के सब्जेक्ट्स में जो टर्मिनोलॉजी है ना वो मेनली इंग्लिश में है, थोड़ी बहुत हिंदी में आई है, लेकिन इंडियन जो लैंग्वेजेस हैं इतनी सारी, तमिल, तेलुगु, कन्नड़, मलयालम, उनमें मतलब ये भी चलो देखो हमारी बहुत ही एंशिएंट और महान लैंग्वेजेस हैं, लेकिन छोटी छोटी लैंग्वेजेस और काफ़ी सारी हैं, उनमें साइंटिफिक और टेक्निकल टर्मिनोलॉजी के जो वर्ड्स हैं वो मिलते नहीं हैं। सर सी वी रमन जो महान साइंटिस्ट हैं, इन्होंने कहा था कि हमें बच्चों को साइंस सिखानी चाहिए अपनी मदर टंग लैंग्वेज में, इससे उन्हें कंसेप्ट्स की बहुत ही ज़्यादा क्लैरिटी आएगी और उनका विजन जो है वो और ज़्यादा क्लियर होगा, अदरवाइज फॉर्मेलिटी करने वाली बात हो जाएगी, ऐसा उन्होंने कहा था। अगर हम साइंस मदर टंग लैंग्वेजेस में नहीं पढ़ाते हैं तो फिर सभी लोग साइंस सीखने में पार्टिसिपेट नहीं कर सकेंगे। तो सर सी वी रमन का जो ऑब्जर्वेशन था ना वो बिल्कुल सही था। आज के समय में आप देखिए हमारे देश में बहुत सारे पेरेंट्स ऐसे हैं जिनको लगता है कि इंग्लिश मीडियम में बच्चों को पढ़ाया जाए क्योंकि इंग्लिश मीडियम ज़्यादा अच्छा है। तो ये जो सोच है ना कि जो लोकल लैंग्वेजेस हैं उनमें पढ़ाई ख़राब है और इंग्लिश लैंग्वेजेस में पढ़ाई जो है अच्छी है, बच्चा ज़्यादा अच्छा परफॉर्म करेगा, एक्चुअली इस सोच के लिए हम ही जिम्मेदार हैं, क्योंकि लोकल लैंग्वेजेस में कंटेंट ही नहीं होता। और आज के समय में जॉब हासिल करने के लिए कहीं भी आप चले जाओ इंग्लिश की तो आवश्यकता है, बहुत ज़्यादा आवश्यकता है, आप इग्नोर नहीं कर सकते। लेकिन देखो इसका मतलब ये नहीं है कि आप जो लोकल लैंग्वेजेस हैं उनको आप बुरा मानो। बहुत बार आपने देखा होगा जैसे स्कूल में बच्चा अगर ओडिया में बोलता है तो स्कूल फाइन लगा देता है कि नहीं ओडिया में नहीं बोलना, इंग्लिश में बोलना है। क्यों भाई? लोकल लैंग्वेज भी अच्छी है, वो भी बच्चों को आनी चाहिए, वो कल्चर का पार्ट है।
इंग्लिश जरूरी है, लेकिन ऐसा नहीं कि इंग्लिश को ही आप प्रायोरिटी दो और लोकल लैंग्वेजेस को इग्नोर कर दो। इससे तो हमारी आइडेंटिटी, हमारी सेल्फ एस्टीम को चोट पहुंचती है। तेलुगु बच्चा अगर तेलुगु को इग्नोर करके पूरा ध्यान इंग्लिश पर देगा तो जैसा मैंने पहले आपको एग्जाम्पल दिया, धीरे धीरे उसकी जो जड़ें हैं, आने वाली जनरेशन्स की भी जड़ें हैं, तेलुगु में कमज़ोर होने लगेंगी। आप देखो एग्जाम्पल लीजिए बहुत सारे देशों का, जैसे जापान का, चाइना का, कोरिया का, इन देशों में लोकल लैंग्वेजेस में सिखाया जाता है। कहाँ इंग्लिश में, इंग्लिश पर फोकस किया जाता है इन देशों में। तो ये काफ़ी आगे निकले हुए हैं। साउथ कोरिया और जापान तो देखो टेक्नोलॉजी के मामले में कितना आगे हैं। क्यों? क्योंकि कंटेंट जो है वो लोकल लैंग्वेजेस में अवेलेबल है। हमारे देश में एक सर्वे किया गया था AICTE के द्वारा, All India Council for Technical Education. 83,000 students को उस सर्वे में शामिल किया गया था, जिसमें से 44% स्टूडेंट्स ने कहा कि हमें मदर टंग लैंग्वेज में अपनी इंजीनियरिंग स्टडी करनी है। तो सोच के देखिए, टेक्निकल एजुकेशन में लर्निंग हो सके मदर टंग लैंग्वेज में तो कितना अच्छा है, कितना ज़्यादा अच्छे से बच्चे अपने कंसेप्ट्स डेवलप कर सकेंगे। इसके लिए देखो AICTE और IIT Madras कोलैबोरेट भी कर रहे हैं कि कुछ जो सेंट्रल गवर्नमेंट के स्वयं प्लेटफॉर्म पर कोर्सेज है ना, उनको अलग अलग रीजनल लैंग्वेजेस में ट्रांसलेट किया जा सके, जैसे तमिल, हिंदी, तेलुगु, कन्नड़, बंगाली, मराठी, मलयालम, गुजराती। ये काफ़ी अच्छी शुरुआत है। At the same time AICTE ने यह भी डिसीजन लिया कि बीटेक प्रोग्राम जो है ये अब लॉन्च किया जा सकता है 11 नेटिव लैंग्वेजेस में। नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के हिसाब से AICTE ने ये अप्रूवल दिया है। तो ये एक काफ़ी ज़्यादा ऐतिहासिक मूव है। अब बच्चे इंजीनियरिंग कर सकेंगे इन 11 नेटिव लैंग्वेजेस में भी। लास्ट में कंक्लूजन में ये बोला जाता है, लैंग्वेज सेंसस जो कंडक्ट किया गया था 2018 में, इसके अनुसार देखो इंडिया 19,500 लैंग्वेजेस और डायलेक्ट्स का घर है। एक बात पूछूं आपसे, लैंग्वेज और डायलेक्ट के बीच में क्या डिफरेंस है, भाषा और बोली के बीच में? देखो डिफरेंसेस तो दो तीन मैं आपको बताता हूं, लेकिन इन पर कुछ एक्सपर्ट्स क्वेश्चंस भी रेज कर देते हैं। जैसे एक डिफरेंस ये है, भाषा को तो लिखा भी जाता है, जैसे हिंदी को देवनागरी स्क्रिप्ट में लिखा जाता है, लेकिन दूसरी तरफ डायलेक्ट जो है हरियाणवी, हरियाणवी की अपनी कोई अलग से स्क्रिप्ट नहीं है। हरियाणवी को अगर आप लिखना हो तो देवनागरी स्क्रिप्ट में ही लिखना पड़ेगा, अलग से कोई स्क्रिप्ट नहीं है हरियाणवी की। तो ये एक बोली हुई। दूसरा डिफरेंस कई बार ये बता दिया जाता है कि देखो language is group of dialects, मतलब डायलेक्ट, काफ़ी सारी जो डायलेक्ट्स हैं वो मिलकर लैंग्वेज बनाती हैं। जैसे हिंदी है, हिंदी की ये सारी डायलेक्ट्स हैं।
हरियाणवी, गढ़वाली, मारवाड़ी, मालवी, भीली, ये सब हिंदी की डायलेक्ट्स हैं, यानी बोलियां हैं, इनकी अलग से कोई स्क्रिप्ट नहीं है। इनको लिखना हो तो आपको देवनागरी स्क्रिप्ट में ही लिखना पड़ेगा। तो ये दो डिफरेंसेस की हमने बात की लैंग्वेज और डायलेक्ट के बीच में, लेकिन कुछ एक्सपर्ट्स आपको ऐसे भी मिलेंगे जो इन डिफरेंसेस पर क्वेश्चंस रेज कर देंगे और बोलेंगे ये जो डिफरेंसेस हैं वो रेलेवेंट नहीं है, सही नहीं है। खैर, लास्ट में ये बोला जाता है, देखो हमारी कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि हम एक सौ छियानवे इंडियन लैंग्वेजेस जो इंडेंजर्ड कैटेगरी में आती हैं उनको रिवाइव करें, उनको रिवाइटलाइज करें। हमें ये नहीं भूलना चाहिए हर एक जो सिंगल लैंग्वेज है वो अपने आप में एक बहुत ही ज़्यादा डाइवर्स कल्चर को सहेज के रखी हुई है। उसमें उस लैंग्वेज को बोलने वाले लोगों की विजडम समाहित है। तो हम किसी लैंग्वेज को अगर सहेज के रखते हैं ना, तो हम उस लैंग्वेज को बोलने वाले लोगों की values, tradition, story, behaviour, norms, proverb, saying, idioms, ये सब भी सहेज के रखते हैं, ये सब भी प्रिजर्व करके रखते हैं। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया। चलते हैं आगे। अगला आर्टिकल देखो, एनर्जी कॉस्ट से संबंधित है। GS Paper 3 के इस टॉपिक से आप आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। देखो हमारे देश में आज के समय में 135 करोड़ लोग रहते हैं। हमारे देश की जो इकोनॉमी है वर्ल्ड में सिक्स्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी है। ये क्या टकटक होने लग गया, सिक्स्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी है। हमारे देश में देखो ना सिर्फ सभी लोगों को बल्कि सभी स्टेट्स को भी इक्वल अपॉर्चुनिटी मिलनी चाहिए ग्रो करने की। हमारे स्टेट, हमारे देश में अगर आप नज़र डालोगे तो जो लो इनकम स्टेट्स हैं ना, वो काफ़ी सारे फ्रंट पर पीछे रह जाते हैं। उन लो इनकम स्टेट्स को जैसे यूपी को, बिहार को क्रेडिट नहीं मिलता, आसानी से लोन नहीं मिलता, वहां पर इंडस्ट्रीज को इन्वेस्टमेंट काफ़ी कम रहती है, पावर अवेलेबिलिटी कम रहती है, एनर्जी कॉस्ट भी इसलिए हाई रहती है। अब देखो जिस स्टेट में एनर्जी कॉस्ट हाई होगी, बिजली की जो कीमत है वो ज़्यादा होगी, वहां पर इंडस्ट्रीज क्यों लगेंगी? लेकिन जो हाई इनकम स्टेट्स है ना, जैसे महाराष्ट्र, तमिलनाडु, गुजरात, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, इनका देखो इंडस्ट्री और कॉमर्स के मामले में बड़ा शेयर है, लेकिन वो इसलिए क्योंकि काफी सारे फ्रंट्स पर ये पिछड़े हुए नहीं हैं। इन हाई इनकम स्टेट्स में तो पावर जो है, इलेक्ट्रिसिटी जो है वो सस्ती है, इसलिए इन्वेस्टमेंट भी ज़्यादा आती है। एक अनुमान के अनुसार जो ये छह राज्य हैं ना जिनकी अभी हमने बात की, ये देश की फैक्ट्रीज में 56.4% कंट्रीब्यूट करते हैं, यानी देश की 56.4% फैक्ट्रीज तो इन्हीं छह राज्यों में हैं, जबकि पॉपुलेशन में इनका शेयर सिर्फ 32.3% है। तो एक रीजन ये भी है यहां पे ज्यादा फैक्ट्रीज होने का, क्योंकि इन राज्यों में जो फैक्ट्री ओनर्स है ना उनको क्रेडिट आसानी से मिलता है, फाइनेंसिंग जो सर्विसेज है ना वो ईजिली अवेलेबल है।
जबकि इन छह लो इनकम स्टेट्स में बिहार, झारखंड, यूपी, एमपी, उड़ीसा, राजस्थान, यहाँ पे टोटल हमारे देश में जितना इंस्टीट्यूशनल क्रेडिट दिया जाता है ना, इंस्टीट्यूशनल क्रेडिट मतलब चाहे वो बैंक हो या फिर नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज हो, जो भी एक इंस्टीट्यूशंस क्रेडिट देते हैं ना, उनमें से इन छह राज्यों को क्रेडिट मिलता है सिर्फ पंद्रह परसेंट। और इन राज्यों में जबकि पॉपुलेशन रहती है दोनों देश, पूरे देश की पॉपुलेशन का 43 परसेंट, इंडस्ट्रियल क्रेडिट मिलता है सिर्फ पांच परसेंट, जबकि इन राज्यों में जो लोग अपनी सेविंग रखते हैं ना बैंक्स में, उस सेविंग का इन राज्यों को सिर्फ 50 परसेंट क्रेडिट मिलता है, यानी लोन मिलता है। एक और एग्जांपल देखिए, आत्मनिर्भर पैकेज लॉन्च किया था सरकार ने 20 लाख करोड़ का। इसमें से देखो इंडस्ट्री में हाईएस्ट शेयर किसको गया, हाई इनकम स्टेट्स को। इसके बाद देखो आर्टिकल में स्पेसिफिकली बात की जाती है पावर की, यानी इलेक्ट्रिसिटी की। क्या पावर भी एक रोल प्ले करता है इन्वेस्टमेंट को अट्रैक्ट करने में? जी हाँ, बिल्कुल करता है। जिस राज्य में पावर ज़्यादा सस्ती होगी, इलेक्ट्रिसिटी सस्ती होगी, तो जाहिर तौर पर जो इन्वेस्टर है वहाँ पे अपना पैसा इन्वेस्ट करना चाहेंगे। उन्हें लगेगा कि यहाँ पर ऑपरेशंस चलाना ज़्यादा सस्ता है, प्रॉफिट ज़्यादा सिक्योर किया जा सकता है। बट देखो एनर्जी इंडिया आउटलुक 2021 की रिपोर्ट के अनुसार इलेक्ट्रिसिटी के जो प्राइसेस है ना वो वेरी करते हैं अलग अलग स्टेट्स में। क्यों वेरी करते हैं? अब देखो कोई राज्य ऐसा होगा जो इलेक्ट्रिसिटी के बिल पर ज़्यादा टैक्स लगाता है, कोई राज्य ऐसा हो सकता है जो इलेक्ट्रिसिटी के बिल पर कम टैक्स लगाता है, समझ गए, कोई दस परसेंट लगाता है, कोई पांच परसेंट लगाता है। कोई राज्य ऐसा हो सकता है जो इलेक्ट्रिसिटी के बिल पर ज़्यादा सब्सिडी देता है, फॉर एग्जाम्पल 200 यूनिट तो फ्री है आपकी। कोई राज्य ऐसा हो सकता है जो इलेक्ट्रिसिटी पर सब्सिडी बिल्कुल नहीं देता। और कहीं कहीं पर इलेक्ट्रिसिटी के दाम भी इस प्रकार से वेरी करते हैं, किसी को इलेक्ट्रिसिटी किसी राज्य को सस्ती मिलती है चार रुपये रेट के हिसाब से, किसी राज्य को इलेक्ट्रिसिटी दो रुपये के हिसाब से मिलती है, तो फिर उसी हिसाब से वो कंज्यूमर्स को बेचते हैं। तो कहने का मतलब है इलेक्ट्रिसिटी के जो दाम हैं पूरे देश में सभी राज्यों में सेम नहीं है, वो वेरी करते हैं। कैसे इस जो डिफरेंट प्राइसिंग है अलग अलग राज्यों में, कैसे इस चीज को खत्म किया जा सकता है? देखो सबसे पहले तो यह किया जा सकता है, आप ना सभी रीजनल इलेक्ट्रिसिटी ग्रिड्स को सिंक्रोनाइज कर दो, तो फिर क्या हो जाएगा, एक ग्रिड से दूसरे ग्रिड में एनर्जी ट्रांसफर करना आसान हो जाएगा। हम one nation one grid one frequency के आइडिया पर आगे बढ़ेंगे अगर ऐसा होता है। वैसे मुझको यहाँ पे एक डाउट आ रहा है, शायद आपको भी आया होगा, हमारे देश में जो वेरियस रीजनल ग्रिड्स हैं वो तो ऑलरेडी आपस में कनेक्टेड है ना, पहले ही हो ही चुके हैं, तो फिर राइटर रीजनल ग्रिड्स को सिंक्रोनाइज करने की बात क्यों बोल रहे हैं?
खैर आगे देखते हैं वो क्या बोलना चाहते हैं। इसके बाद राइटर ये बोलते हैं one nation one grid one frequency के साथ अगर वन टैरिफ पॉलिसी को विभिन्न राज्यों में अपनाया जाता है ना, तो फिर फायदा इसका ये होगा, हमारे देश में इलेक्ट्रिसिटी की खरीद फरोख्त की एक बहुत ही बढ़िया वाइब्रेंट मार्केट इमर्ज होकर आएगी, यानी पावर की जो ट्रेडिंग है वो ज़्यादा अच्छे से होगी, ज़्यादा ईजिली होगी, वो ज़्यादा होगी। इस पॉलिसी के बिना दिक्कत देखो ये आती है, जैसा मैंने आपको बताया कुछ राज्यों को इलेक्ट्रिसिटी महंगी मिलती है। अब जाहिर तौर पर देखो जैसे हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड जैसे राज्य हैं, वहाँ पे हाइड्रो पावर का पोटेंशियल काफ़ी ज़्यादा है, तो इन राज्यों में बड़े बड़े हाइड्रो पावर के प्रोजेक्ट्स हैं, तो इन राज्यों को जो इलेक्ट्रिसिटी मिलेगी वो तो सस्ती मिलेगी ना। अब कोई एक ऐसा राज्य है जहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी का प्रोडक्शन ज़्यादा नहीं हो रहा है, तो उस राज्य को दूसरे राज्यों से इलेक्ट्रिसिटी परचेज करनी पड़ रही है, तो उसको महंगा पड़ेगा। अगर वो राज्य थोड़ा दूर है, रिमोट है, तो और भी ज़्यादा दिक्कत है, तो उसको अपने कंज्यूमर्स को ज़्यादा सब्सिडी देनी पड़ेगी इलेक्ट्रिसिटी को सस्ता रखने के लिए। तो इसलिए one nation one grid one frequency one price के मॉडल पर अब हमें आगे बढ़ना चाहिए। मतलब यहाँ पे एक और जुड़ गया है एलिमेंट, वन प्राइस, प्राइस भी सेम होना चाहिए हाई इनकम स्टेट में भी, लो इनकम स्टेट्स में भी। नेक्स्ट राइटर सजेशन ये देते हैं, अभी देखो इलेक्ट्रिसिटी के ऊपर जो टैक्स लगता है ना, जो ड्यूटी लगती है, वो जीएसटी के अंतर्गत नहीं आती है। हर एक राज्य में इलेक्ट्रिसिटी के ऊपर लगने वाली ड्यूटी अलग अलग है। राइटर सजेस्ट करते हैं इसे आप जीएसटी के अंदर ले आओ। अब कुछ एक्सपर्ट्स बोलेंगे अरे भैया जीएसटी के अंदर ले आएंगे तो फिर रेवेन्यू को शेयर करना पड़ेगा सेंट्रल गवर्नमेंट के साथ में, क्योंकि जीएसटी जब लगता है तो दोनों चीजें होती है ना, सीजीएसटी और एसजीएसटी। तो राइटर कहते हैं नहीं ऐसा मत करो, इसके ऊपर इलेक्ट्रिसिटी बिल के ऊपर आप जीएसटी तो लगाओ, लेकिन जो रेवेन्यू प्राप्त हो ना जीएसटी लगाने से, वो उसमें सारा जो पैसा होना वो एसजीएसटी का हो, सीजीएसटी का ना हो, क्योंकि अभी भी ये पैसा सेंट्रल गवर्नमेंट को तो मिलता नहीं है। अलग अलग राज्यों में इलेक्ट्रिसिटी के बिल बिल के ऊपर वो खुद ही अपने हिसाब से टैक्स लगाते हैं। तो जीएसटी लगे तो जो रेवेन्यू प्राप्त हो उसमें सारा पैसा एसजीएसटी में जाए, स्टेट जीएसटी में जाए, ना कि सीजीएसटी में। और फिर बाकी जो राज्य हैं ना अपने अपने ये जो रेवेन्यू है टोटल उसे डिवाइड कर लें अपने हिसाब से। इसके बाद राइटर कहते हैं central electricity authority ministry of power के अनुसार 2020-21 में छह राज्यों ने हमारे देश में इंस्टॉल्ड पावर कैपेसिटी का 50% इस्तेमाल किया, जबकि इन छह राज्यों की पॉपुलेशन जो है अपने देश की टोटल पॉपुलेशन का सिर्फ 32% है। और जो पिछड़े हुए छह राज्य हैं ना, उन्होंने देश की टोटल इंस्टॉल्ड कैपेसिटी का सिर्फ 25% पावर यूज किया, और इन छह पिछड़े हुए राज्यों की जो पॉपुलेशन है ना 43% है पूरे देश की पॉपुलेशन का।
तो लास्ट में राइटर यही बात दोहराते हैं, पावर के जो दाम हैं सभी राज्यों में सेम होने चाहिए ताकि लो इनकम स्टेट्स में भी इन्वेस्टमेंट आ सके, वहाँ पे भी फैक्ट्रीज बन सकें, चालू हो सकें। इसके लिए दो चीज़ें आपको करनी होंगी, यूनिफॉर्म एनर्जी टैरिफ और inclusion of electricity duty under the ambit of GST. इसके बाद अगला आर्टिकल रेगुलेटर्स के रोल से संबंधित है। आप GS Paper 3 के इस टॉपिक से और GS Paper 2 के गवर्नेंस में भी रेगुलेटर वाला टॉपिक है ना, वहां से भी आप इस आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। ये आर्टिकल देखो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग भी है, फनी भी है और सच बताऊं तो दुखद भी है, अनफॉर्चुनेट है बहुत ज़्यादा हमारे देश के लिए। ये है चित्रा रामाकृष्णा, ये एनएसई की चीफ थी। एनएसई मतलब नेशनल स्टॉक एक्सचेंज, जैसे बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज है उसी प्रकार से नेशनल स्टॉक एक्सचेंज है। और नेशनल स्टॉक एक्सचेंज में देखो डेली बेसिस पर करोड़ों ट्रांजैक्शंस होती हैं, लाखों करोड़ों रुपए का ट्रेड होता है। तो इतना इंपॉर्टेंट एक्सचेंज है नेशनल स्टॉक एक्सचेंज। तो उसकी डायरेक्टर थी ये चित्रा रामाकृष्णन। अब देखो हुआ क्या, सेबी जो एक ऑर्गेनाइजेशन है ना, security and exchange board of India, SEBI जो है हमारे देश में जो कमोडिटी मार्केट है या फिर सिक्योरिटी मार्केट है उनको रेगुलेट करती है, यानी बीएसई, एनएसई इन सब पर नजर रखी जाती है सेबी के द्वारा। तो एनएसई में ना, यानी नेशनल स्टॉक एक्सचेंज में ना एक अपॉइंटमेंट हुई आनंद सुब्रमण्यम की। किस पोस्ट पर? चीफ स्ट्रेटेजिक एडवाइजर की पोस्ट पर। इस पोस्ट पर आनंद सुब्रमण्यम की अपॉइंटमेंट हुई। कब हुई? जब एनएसई की चीफ थी चित्रा रामाकृष्णा। और ना सिर्फ देखो आनंद सुब्रमण्यम की अपॉइंटमेंट हुई, बल्कि इनको जल्दी जल्दी प्रमोशन दे दी गई। उसके अलावा इनकी सैलरी भी बहुत जल्दी जल्दी इंक्रीज हुई, इनका जो वर्किंग टाइम है वो भी कम होता गया, हफ्ते में 3 दिन सिर्फ ऑफिस आना है। तो सेबी को ये अटपटा लगा। सेबी ने एनएसई के बोर्ड को काम दिया कि आप देखिए जो ये आनंद सुब्रमण्यम की अपॉइंटमेंट हुई है, क्या अपॉइंटमेंट संबंधित जो नॉर्म्स हैं उनका वायलेशन हुआ है या फिर नहीं हुआ है। तो देखो फर्दर जांच होती गई और जांच में पता है क्या पता लगा? जांच में सबसे पहले तो ये पता लगा कि इनकी अपॉइंटमेंट हुई क्यों। तो काफी विचित्र बात सामने आई कि चित्रा रामाकृष्णा जो एनएसई की चीफ थी ना, इन्होंने एक हिमालयन योगी के साथ इनकी बात होती थी, मतलब कोई अननोन पर्सन जो हिमालयाज में रहता है उनके साथ ईमेल पर इनका कम्युनिकेशन होता है, होता था। तो उस हिमालयन योगी ने रेकमेंड किया चित्रा रामाकृष्णा को कि आनंद सुब्रमण्यम को काम पर रख लो चीफ स्ट्रेटेजिक एडवाइजर के पोस्ट पर। सोच के देखो, इतने बड़े एक्सचेंज की जो चीफ हैं वो एक अननोन पर्सन जो अपने आप को हिमालयन योगी बताता है, जिनके साथ इनका कम्युनिकेशन होता है ईमेल के थ्रू, ऐसे पर्सन से जो जिससे कभी चित्रा रामाकृष्णा मिली नहीं है, ऐसे पर्सन की एडवाइस पर उन्होंने आनंद सुब्रमण्यम को काम पर रख दिया चीफ स्ट्रेटेजिक एडवाइजर की पोस्ट पर, और ना सिर्फ काम पर रख दिया बल्कि वो जो अननोन पर्सन थे हिमालयन योगी, जिसकी बात मानती थी चित्रा रामाकृष्णा, उन्होंने ये सब बातें बोली कि आनंद सुब्रमण्यम को हफ्ते में सिर्फ तीन दिन आने के लिए बोला जाए, उनको रेस्ट दिया जाए, उनकी सैलरी इंक्रीज कर दी जाए। सारी बातें हिमालयन योगी एडवाइस करते रहे चित्रा रामाकृष्णा को और ये मानती गई। लेकिन देखो उससे भी ज़्यादा हैरानी वाली बात पता है क्या है? उससे भी ज़्यादा हैरानी वाली बात ये है, अब ये लगता है, मतलब ऑलमोस्ट पुष्टि हो चुकी है कि वो अननोन पर्सन जिसकी बात ये मानती गई थी चित्रा रामाकृष्णा, वो और कोई नहीं वही पर्सन थे। मतलब कि सिंपल भाषा में जो अननोन पर्सन यानी हिमालयन योगी इनको एडवाइस कर रहे थे ना एनएसई की चीफ को कि आनंद सुब्रमण्यम को काम पर रख लो, एक्चुअल में वो आनंद सुब्रमण्यम ही थे जो अननोन पर्सन बनके यानी हिमालयन योगी बन के कम्युनिकेट कर रहे थे एनएसई की चीफ के साथ, और उन्होंने रेकमेंड कर दिया अपने ही नाम को कि आनंद सुब्रमण्यम को काम पर रख लो, ये बढ़िया पर्सन है और एनएसई को चलाने में बढ़िया योगदान देगा। सोच के देखो, अननोन पर्सन बनके उन्होंने अपने ही नाम को रिकमेंड कर दिया और अननोन पर्सन बनके यानी हिमालयन योगी बनके वो बाद में इस प्रकार से भी एडवाइस देते रहे कि आनंद सुब्रमण्यम के काम को आसान बना दो, उसको एक हफ्ते में तीन दिन काम करने के लिए बोलो, ये सब कुछ हुआ है। तो इसीलिए मैं बोल रहा था इंटरेस्टिंग भी है, फनी भी है, लेकिन बहुत ज़्यादा दुखद भी है कि जिस एक्सचेंज में इतनी ज़्यादा ट्रांजैक्शन होती है, इतने करोड़ों का ट्रेड होता है डेली बेसिस पे, और उसको इस प्रकार से चलाया जा रहा था। एथिक्स में देखो आप एग्जाम्पल दे सकते हो कि कैसे सिविल सर्वेंट्स को ऑब्जेक्टिविटी के हिसाब से काम करना चाहिए, फैक्ट्स के बेसिस पर, रूल ऑफ लॉ के हिसाब से। लेकिन चित्रा रामाकृष्णा ने जो कुछ किया, हिमालयन योगी की वो एडवाइस को मानती गई, तो वो यहां पे तो ऑब्जेक्टिविटी वो सब कहीं भी नहीं है। तो वैसे देखो इस केस में जांच तो इस बात की हो रही थी कायदे से कि आनंद सुब्रमण्यम को काम पे कैसे रखा गया, लेकिन जांच करते करते यह भी पता लगा कि एनएसई की तो पूरी वर्किंग थी वो भगवान भरोसे थी, या फिर यूं कहें अननोन पर्सन यानी हिमालयन योगी की एडवाइस पर निर्भर कर रही थी जब ये चित्रा रामाकृष्णा एनएसई को चला रही थी उस समय। लास्ट में बोला जाता है जो सेबी है, जो सिक्योरिटी और कमोडिटी मार्केट को हमारे देश में रेगुलेट करता है, ये भी तो आंख पे आंख बंद करे बैठा रहा, इतना सालों तक इतना कुछ होता रहा, आनंद सुब्रमण्यम अपॉइंट हुए, उनकी सैलरीज बढ़ती गई, तो सेबी को समय रहते एक्ट करना चाहिए था ना। काफ़ी पुरानी बात है, 2016 की बात है, अब जाके 2022 में वो पता लग रहा है कि ऐसा ऐसा उस समय हो रहा था छः सात साल पहले। हालांकि देखो अभी तक ऐसा तो कोई कंक्लूजन नहीं निकला है कि जो कुछ ये पूरा एपिसोड हुआ इसकी वजह से इन्वेस्टर्स को नुकसान हुआ। इन्वेस्टर्स को अगर नुकसान होता ना, जो ट्रेडिंग करते हैं, फिर तो और भी ज़्यादा दुखद बात होती, लेकिन अभी तक ऐसी कोई एविडेंस तो सामने नहीं आया है कि इनकी फंक्शनिंग की वजह से इन्वेस्टर्स को कोई नुकसान पहुंचा हो। लेकिन अब ये सेबी की ड्यूटी बनती है कि रेगुलेटरी जो रेजीम है ना, टाइट करना, ऐसी घटनाएं ना सामने आएं और छोटे छोटे जो इन्वेस्टर्स हैं जो अपनी पूंजी लगाते हैं, ट्रेडिंग करते हैं, एक्सचेंज में, उनका जो पैसा है ना वो उनका नुकसान ना हो आपकी गलतियों की वजह से। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया, चलते हैं आगे। अगला जो आर्टिकल है वो Antibiotics Resistance से संबंधित है। आप GS Paper 2 के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हैं। कंटेक्स्ट क्या है? कंटेक्स्ट देखो ये है, हाल ही में लैंसेट की global burden of bacterial antimicrobial resistance पर रिपोर्ट आई, जिसमें यह कहा गया कि कोविड नाइन्टीन के समय, नहीं कोविड नाइन्टीन से पहले, कोविड नाइन्टीन तो 2022 में आया था ना, 2019 में 4.95 मिलियन लोगों की डेथ हो गई। ये डेथ्स कहीं ना कहीं देखो एंटी माइक्रोबियल रेसिस्टेंस से एसोसिएटेड थी। तो अब समय आ चुका है कि इस प्रॉब्लम को ज़्यादा सीरियसनेस से निपटा जाए। हम बेसिक्स के साथ इस इशू को डिस्कस करना स्टार्ट करते हैं। मतलब क्या है Antibiotic Resistance का? जब देखो हमारे शरीर में किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो जाता है बैक्टीरिया की वजह से या फिर किसी दूसरे माइक्रो ऑर्गेनिज्म की वजह से, तो हम एंटीबायोटिक लेते हैं यानी मेडिसिन लेते हैं ताकि उन बैक्टीरियाज को और उन माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को ख़त्म किया जा सके जिनकी वजह से इन्फेक्शन हुआ है। लेकिन अगर वो बैक्टीरियाज या फिर वो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स जिनकी वजह से इन्फेक्शन हुआ है वो एक प्रकार का रेसिस्टेंस डेवलप कर लें, यानी कोई ऐसा मैकेनिज्म इवोल्व कर लें जिससे उन पर एंटीबायोटिक्स का यानी मेडिसिन्स का असर होना ही बंद हो जाए, तो क्या होगा? इन्फेक्शन तो देखो चलता ही रहेगा क्योंकि एंटीबायोटिक्स ने डिस्ट्रॉय किया ही नहीं उन बैक्टीरिया को, उन माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को जिनकी वजह से इन्फेक्शन हुआ है। तो ऐसी सिचुएशन को कहा जाता है Antibiotic Resistance. होता क्यों है Antibiotic Resistance? मेनली 6 रीजंस की वजह से होता है। सबसे पहले है ओवर यूज ऑफ एंटीबायोटिक्स, यानी उन मेडिसिन्स का ओवर यूज जिनका इस्तेमाल किया जाता है हमारे शरीर में हार्मफुल बैक्टीरियाज को डिस्ट्रॉय करने के लिए। दूसरा, पेशेंट्स काफ़ी बार एंटीबायोटिक्स के कोर्स को पूरा नहीं करते, बीच में छोड़ देते हैं, तो इसकी वजह से भी Antibiotic Resistance डेवलप हो जाता है। तीसरा, आजकल देखो लाइव स्टॉक्स के लिए और इवन फिशेस के लिए, मछलियों के लिए भी एंटीबायोटिक्स का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा होने लगा है। और एक बार अगर एनिमल्स में और फिशेज में Antibiotics Resistance डेवलप हो जाता है तो वो drug resistant bacteria human beings में भी एंटर कर सकता है, फिजिकल कॉन्टैक्ट की सहायता से या फिर मछलियों को, एनिमल्स को खाने के लिए भी ह्यूमन बींग्स यूज करते हैं, तो वो drug resistant bacteria human beings में एंटर कर जाता है और ह्यूमन बींग्स में Antibiotic Resistance को डेवलप कर देता है। इसी से संबंधित एक काफ़ी ज़्यादा चौंकाने वाली इन्वेस्टिगेशन सामने आई। पशु पक्षियों के लिए मेडिसिन डेवलप करने वाली वर्ल्ड की सबसे बड़ी कंपनी है जोइटिस।
ये कंपनी इंडियन फार्मर्स को, पोल्ट्री फार्मर्स की हम बात कर रहे हैं, यानी वो किसान जो मुर्गी पालन करते हैं, ऐसे किसानों को एंटीबायोटिक्स बेच रही थी ग्रोथ प्रमोटर के तौर पर, जिससे मुर्गियों की ग्रोथ जल्दी से हो। यूएसए ने देखो 2017 में इस कंपनी को सीधे तौर पे बोल दिया था कि आप एंटीबायोटिक्स को नहीं बेच सकते ग्रोथ प्रमोटर के तौर पर, यूएसए ने बैन लगा दिया था। लेकिन इंडिया में आपको पता है रेगुलेशन थोड़ा वीक है, तो ये कंपनी अभी भी धड़ल्ले से हमारे देश में पोल्ट्री फार्मर्स को बेच रही है एंटीबायोटिक्स ग्रोथ प्रमोटर के तौर पर। लेकिन सोचने वाली बात यह है, Antibiotics Resistance बाउंड्रीज देख के तो नहीं डेवलप होता, ये यूएसए की मुर्गी है या फिर इंडिया की मुर्गी है, एंटीबायोटिक्स तो डेवलप होगा ही ना। खैर हम चौथे रीजन की बात करते हैं जिसकी वजह से Antibiotic Resistance डेवलप होता है। नई एंटीबायोटिक्स को हम डेवलप नहीं कर पा रहे हैं। पांचवा रीजन हाइजीन, पुअर सैनिटेशन, इसकी वजह से भी Antibiotic Resistance डेवलप हो जाता है। और सबसे लास्ट में छठा reason, poor infection control in hospitals and clinics. Infection को कंट्रोल करने के लिए अच्छा मैकेनिज्म फॉलो नहीं किया जाता हॉस्पिटल्स में और क्लिनिक्स में, जिसकी वजह से भी Antibiotic Resistance डेवलप हो जाता है। और काफ़ी बार ऐसा भी देखने को मिलता है, इसे आप सातवां रीजन भी वैसे कह सकते हो, जो हॉस्पिटल का वेस्ट होता है, मेडिकल वेस्ट, वो खुले में छोड़ दिया जाता है। खुले में छोड़ने से भी ड्रग रेसिस्टेंट जो बैक्टीरियाज हैं वो इन्वायरमेंट में आते हैं खुले में, और खुले से फिर ह्यूमन बींग्स में एंटर कर जाते हैं। तो ये सात रीजंस आप लिख सकते हो अगर यूपीएससी पूछती है Antibiotic Resistance होता क्यों है। अब कुछ सजेशंस दिए जाते हैं डब्ल्यू एच ओ के द्वारा, यानी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा, कैसे Antibiotic Resistance को डेवलप होने से रोका जा सकता है। हेल्थ वर्कर्स के लिए अलग से सजेशंस हैं, इंडिविजुअल्स के लिए अलग से हैं और विभिन्न देशों की गवर्नमेंट्स के लिए अलग से हैं। पहले बात करते हैं हेल्थ वर्कर्स के लिए क्या सजेशन है। देखो, इन्फेक्शन को रोकने के लिए इन्वायरमेंट को क्लीन रखा जाए और जो पेशेंट्स हैं उनके हाथ बार बार धुलवाए जाएं, उनको एंकरेज किया जाए। वैक्सीनेशन जो दी जाने वाली है पेशेंट्स को वो अप टू डेट हो, ऐसा नहीं कि एक बार मेडिसिन दी गई बाद में भूल गया हेल्थ वर्कर, नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए। और एंटीबायोटिक्स को अगर देने की आवश्यकता होती है पेशेंट को तो टेस्ट किया जाए कंफर्म करने के लिए क्या वास्तव में पेशेंट को एंटीबायोटिक्स देनी चाहिए या फिर नहीं। अगर ज़रूरत हो तभी दी जाए, अन्यथा नहीं। और बिल्कुल राइट डोज में दी जाए, ना ज़्यादा दी जाए और ना कम दी जाए, और बिल्कुल राइट ड्यूरेशन के लिए एंटीबायोटिक्स दी जाएं पेशेंट्स को। उसके बाद इंडिविजुअल्स के लिए क्या सजेशंस हैं? देखो, सिर्फ डॉक्टर्स जब प्रिस्क्राइब करते हैं तभी एंटीबायोटिक्स को कंज्यूम किया जाए, ऐसा नहीं कि आप मेडिकल की दुकान पर जाओ और एंटीबायोटिक्स खरीद के लेना स्टार्ट कर दो, ऐसा नहीं होना चाहिए। और जब एंटीबायोटिक्स लेना स्टार्ट करो तो उस कोर्स को कंप्लीट करो जो डॉक्टर ने बताया है। कभी भी पुराने छूटे हुए एंटीबायोटिक्स को कंज्यूम मत करो, एंटीबायोटिक्स को किसी दूसरे पर्सन के साथ शेयर मत करो, और इन्फेक्शंस को होने से बचाओ, जैसे रेगुलरली हाथ धोना, ये नॉर्मल सी बातें हैं।
विभिन्न देशों की गवर्नमेंट्स के लिए क्या सजेशंस हैं डब्ल्यू एच ओ के? नेशनल एक्शन प्लान होना चाहिए, एक सर्विलियंस सिस्टम होना चाहिए, इन्फेक्शन प्रिवेंशन मैकेनिज्म दुरुस्त होना चाहिए, एंटीबायोटिक्स के इस्तेमाल को रेगुलेट करना और क्वालिटी को भी रेगुलेट करना, सबसे लास्ट में अवेयरनेस फैलाना। तो ये सजेशंस दिए जाते हैं डब्ल्यू एच ओ के द्वारा। अब हम बात करते हैं कुछ ऐसे स्टेप्स जो सरकार की तरफ से लिए गए हैं Antibiotics Resistance को प्रिवेंट करने के लिए और उन स्टेप्स की इफेक्टिवनेस क्या है। सबसे पहला स्टेप सरकार की तरफ से ये लिया गया, सरकार ने इंपॉर्टेंट एंटीबायोटिक्स को डाला ड्रग एंड कॉस्मेटिक रूल्स 1945 के शेड्यूल एच वन के अंदर। देखो, शेड्यूल एच वन मेडिसिन वो मेडिसिन होती है जो केमिस्ट आपको बिना प्रिस्क्रिप्शन के नहीं बेच सकते। तो सरकार ने सबसे पहले ये किया, लेकिन आर्टिकल में कहा जाता है सरकार का ये स्टेप ज़्यादा इफेक्टिव साबित नहीं हुआ, क्योंकि बहुत सी फार्मेसीज ऐसी हैं जो अभी भी शेड्यूल एच वन ड्रग्स को बिना प्रिस्क्रिप्शन के बेच देती हैं कस्टमर्स को, और हमारे देश की जो एजेंसीज हैं वो इस बारे में रेगुलेशन अच्छे से नहीं कर पा रही हैं। दूसरा, 2017 के अपने नेशनल एक्शन प्लान में सरकार की तरफ से कहा गया था, देखो हम इस बात पे रिस्ट्रिक्शन लगाएंगे, एंटीबायोटिक्स का इस्तेमाल एनिमल्स के लिए एज ए ग्रोथ प्रमोटर ना हो, लेकिन इस फ्रंट पर अभी तक कुछ भी नहीं हुआ है। 2017 के नेशनल एक्शन प्लान में सरकार की तरफ से यह बोला गया था कि फार्मास्यूटिकल फर्म्स के द्वारा एंटीबायोटिक्स को खुले में ना छोड़ा जाए, इसके लिए भी हम प्रॉपर स्टैंडर्ड्स डिफाइन करेंगे, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ है। हैदराबाद में जो फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री है वो मैसिव अमाउंट में एंटीबायोटिक्स को बहा देती है लोकल लेक्स में, रिवर्स में, सीवर्स में, लेकिन सरकार की तरफ से कोई रेगुलेशन नहीं है। इवन सीवेज में भी एंटीबायोटिक्स की प्रेजेंस को मॉनिटर नहीं किया जाता है गवर्नमेंट के द्वारा। तो ये सब कुछ स्टेप्स हैं और उनकी इफेक्टिवनेस हमने डिस्कस की। कंक्लूजन में ये कहा जा सकता है, देखो अब तो सरकार को जागना होगा, क्योंकि एंटीबायोटिक्स का मिसयूज अब बहुत ज़्यादा तेज़ गति से होने लगा है। 2013 के एक डेटा के अनुसार हर साल अट्ठावन हज़ार न्यू बोर्न्स यानी नए पैदा हुए बच्चों की डेथ हो जाती है सेप्सिस की वजह से। सेप्सिस देखो एक ऐसा डिजीज़ है, जब एंटीबायोटिक्स को लिया जाता है शरीर में तो उस समय एंटीबायोटिक्स की वजह से जलन होने लगती है पूरे शरीर में, और वो जलन इतनी ज़्यादा होती है जिसकी वजह से शरीर के कई सारे ऑर्गन्स काम करना बंद कर देते हैं और इससे पर्सन की डेथ भी हो जाती है। तो सेप्सिस की वजह से हर साल अट्ठावन हज़ार न्यू बोर्न्स मर जाते हैं। इसीलिए सरकार को एक्शन लेना होगा, क्योंकि अभी एक्शन नहीं लिया तो बाद में पछताने के सिवाय कुछ नहीं बचेगा। अब लास्ट में देखो, आज के आर्टिकल में कुछ इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स रह गए हैं उनको भी एक्सट्रैक्ट कर लेते हैं। आज के आर्टिकल में राइटर के द्वारा कहा जाता है, अभी फिलहाल हर साल सात लाख लोगों की डेथ हो जाती है एंटी माइक्रोबियल रेसिस्टेंस की वजह से।
और अगर ही अर्जेंट एक्शन नहीं लिया गया इस चीज़ को एड्रेस करने के लिए तो 2050 आते आते 10 मिलियन एनुअल डेथ्स होंगी एंटी माइक्रोबियल रेसिस्टेंस की वजह से, और कॉस्ट आएगा हर साल इसकी वजह से 10 ट्रिलियन डॉलर्स। अगर देखो जल्द ही कुछ नहीं किया गया इसको एड्रेस करने के लिए तो ना सिर्फ डेथ्स बढ़ेंगी बल्कि छोटे से छोटे रोगों का इलाज भी मुश्किल हो जाएगा। खास करके जो लीस्ट डेवलप कंट्रीज या फिर पुअर कंट्रीज हैं उन पर बुरा प्रभाव पड़ेगा। वहां देखो होता क्या है, इतना हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर तो अच्छा नहीं होता, तो वो ये छोटी छोटी पैरासीटामोल जैसी जो दवाइयाँ हैं इनसे काम चलाते हैं और ये दवाइयाँ तो उनके लिए वरदान हैं। लेकिन सोच के देखिए अगर इन दवाइयों का ही असर होना बंद हो जाए तो क्या बीतेगी इन देशों पर जहाँ पे हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा पुअर है। तो क्या करना चाहिए, काफ़ी सारे पॉइंट्स तो देखो हम ऑलरेडी डिस्कस कर ही चुके हैं, रिवाइज कर चुके हैं, और इस आर्टिकल में भी यही मेन बातें बोली जाती हैं। आर्टिकल में बोला जाता है देखो सबसे पहले तो ये भी इंश्योर करो कि जिन लोगों के पास आज के समय में इन एंटीबायोटिक ड्रग्स की एक्सेस नहीं है, कम से कम वो तो एक्सेस करें। दूसरा देखो नई रिसर्च जरूर होनी चाहिए। दिक्कत यह है कि नई रिसर्च नहीं हो रही है इन ड्रग्स के क्षेत्र में। जैसे बड़ी जो कंपनीज हैं उन्होंने तो रिसर्च करना ही छोड़ दिया है, तो बड़ी कंपनीज को एक इंसेंटिव देना जरूरी है। कल हमने पेटेंट वाला आर्टिकल डिस्कस किया था, तो बड़ी कंपनीज के लिए एक प्राइस अनाउंस किया जा सकता है ताकि बड़ी बड़ी कंपनीज भी इन ड्रग्स में रिसर्च अपनी करना जारी रखें। दूसरा, लोगों को जागरूक करने की आवश्यकता है कि वो अंधाधुंध इन ड्रग्स को कंज्यूम ना करें। अगर अंधाधुंध इन ड्रग्स को कंज्यूम किया जाता है तो एक समय आएगा कि असर होना ही बंद हो जाएगा इन ड्रग्स का। तो जनता के जो एजुकेशनल प्रोग्राम है उसकी अहमियत पे फोकस करते हैं राइटर लास्ट में। अब लास्ट में कुछ केस स्टडीज के बारे में बताया जाता है, जैसे यूएस, यूके ने एक बिलियन डॉलर्स के एएमआर एक्शन फंड को अनाउंस किया। उसी प्रकार से पेरू ने भी एफर्ट्स लगाने स्टार्ट किए हैं ताकि पेशेंट्स को जागरूक किया जा सके कि कब एंटीबायोटिक्स का इस्तेमाल करना है। तो अलग-अलग देशों के प्रोग्राम हैं, अलग-अलग देश जो हैं वो एक्शन ले रहे हैं एंटीबायोटिक रेसिस्टेंस को एड्रेस करने के लिए। बट देखो विभिन्न देशों के बीच में कोऑपरेशन जरूरी है, बेस्ट प्रैक्टिसेस को शेयर करना जरूरी है, क्योंकि ये जो समस्या है ना ये भी धीरे-धीरे ग्लोबल समस्या बनती जा रही है, क्योंकि एंटी माइक्रोबियल रेसिस्टेंस किसी एक देश में नहीं देखने को मिल रहा है, सभी देशों में देखने को मिल रहा है। तो सभी देश आपस में कोऑपरेट अगर करते हैं इस समस्या को एड्रेस करने के लिए तो बहुत ज़्यादा अच्छा होगा। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया एंटी माइक्रोबियल रेसिस्टेंस से संबंधित। चलते हैं आगे, क्वेश्चन देख लीजिए। ये क्वेश्चन यूपीएससी के द्वारा पूछा गया था 2014 में। Can overuse and free availability of antibiotics without doctor prescription. देखो डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन के बिना एंटीबायोटिक्स का ओवरयूज और फ्री अवेलेबिलिटी क्या कंट्रीब्यूट करता है ड्रग रेसिस्टेंट डिजीज के इमर्ज होने में, अवेलेबल मैकेनिज्म्स क्या हैं मॉनिटरिंग के लिए और कंट्रोल के लिए। और सबसे लास्ट में क्रिटिकली डिस्कस करना है कौन कौन से इश्यूज इन्वॉल्व हैं? 250 वर्ड्स में आपको इस क्वेश्चन का आंसर देना है।